हे हेलो एवरीवन दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? thepoliticalmaster में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि cbse class 10th और क्लास ट्वेल्थ के जो री एग्ज़ाम है, compartment के हैं, चाहे वो Private candidates हो चाहे इम्प्रूवमेंट वाले बच्चों, सभी की जो री एग्ज़ाम 25 अगस्त से शुरू है, हो रहे हैं। क्योंकि दोस्तों समय बहुत कम है, इसलिए हमारे चैनल thepoliticalmaster द्वारा चाहे वो class 10th हो चाहे क्लास ट्वेल्थ हो, आर्ट्स के जितने भी सब्जेक्ट हैं दोस्तों, ठीक है, उन सभी सब्जेक्ट के इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आप सभी के लिए ला रहे हैं ताकि आप अच्छे से तैयारी कर सकें और अच्छे नंबर से पास हो सके। दोस्तों हमारे इस सहयोग में आपका भी योगदान होना चाहिए दोस्तों, यानी जो भी वीडियो हम आपके लिए बना रहे हैं दोस्तों उसे ज़रूर देखिए, क्योंकि मैं आप सभी को गारंटी देता हूँ यदि मैं class 10th और क्लास ट्वेल्थ की जो भी वीडियो बना रहा हूँ, चाहे वो पॉलिटिकल साइंस का हो, हिस्ट्री का हो, ज्योग्राफी का हो या एस एस टी का हो, उसमें हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ कि उसमें से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आने की पूरी पूरी संभावना है। तो इस तरह से आपको दोस्तों हमारा सहयोग देना ताकि हमारा मनोबल भी बढ़े और हम आप सभी के लिए इसी तरह से कार्य करते रहें। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करते हैं class 10th के एस एस टी का जो हिस्ट्री का पोर्शन है, पार्ट हिस्ट्री का चैप्टर 1 और चैप्टर 2, क्योंकि दोस्तों हिस्ट्री में दो ही चैप्टर आ रहे हैं class 10th में, ठीक है। तो उन्हीं दोनों चैप्टर जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों उसको करने वाले हैं। यदि दोस्तों आप सभी को वीडियो अच्छी लगे दोस्तों वीडियो को जरूर लाइक कर दें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस कर दे दोस्तों, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें दोस्तों चैप्टर 1 यानी जो यूरोप का राष्ट्रवाद है। हालाँकि यूरोप के राष्ट्रवाद से चित्र भी आएँगे, मैप भी आ सकने की पूरी पूरी संभावना है, तो वो सारी चीज़ें हम आपको बताएँगे। तो सबसे पहले दोस्तों जो यहाँ पर है एक शब्द है जलवराइन, तो यहाँ से क्वेश्चन बनने की पूरी पूरी संभावना है। तो दोस्तों जलवराइन जो था एक जर्मन शुल्क, शुल्क संघ है और ये अट्ठारह सौ चौंतीस में शुरू किया गया था और इस जिसमें अधिकांश जर्मन राज्य शामिल थे। नेक्स्ट है वियना सम्मेलन। वियना सम्मेलन कब हुआ दोस्तों? 1815 में बुलाया गया और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो वियना सम्मेलन की, की जो अध्यक्षता की थी उसने किया था ऑस्ट्रिया के चांसलर ड्यूक मेटरनिख ने इसकी अध्यक्षता की थी। और इसमें कौन-कौन से देश शामिल थे दोस्तों? इसमें ब्रिटेन, रूस, प्रशा और ऑस्ट्रिया देश आदि देश शामिल थे। परिवर्तन क्या हुआ इस सम्मेलन के बाद दोस्तों? फ्रांस में बुर्बो वंश की सत्ता को फिर से स्थापित कर दिया गया, क्योंकि आप सभी को पता है कि 1804 में नेपोलियन की संहिता लागू की गई और नेपोलियन ने जो सारे परिवर्तन किए थे नेपोलियन की मृत्यु के बाद उस सभी परिवर्तनों को समाप्त कर दोबारा से फ्रांस में बुर्बो राजवंश की स्थापना कर दी गई। और दोस्तों यहाँ वियना सम्मेलन से अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें हम आपको प्रोवाइड कर देंगे, वो आप डायरेक्ट वहाँ से देख सकते हैं दोस्तों।
ठीक है, चलिए अब हमारा अगला टॉपिक है दोस्तों जोसेफ मेसिनी। तो यहाँ से प्रश्न पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है दोस्तों। तो जोसेफ मेसिनी द्वारा दो संगठन की स्थापना की गई थी। एक है दोस्तों यंग इटली और दूसरा है यंग यूरोप। तो यंग इटली की स्थापना कहाँ की गई दोस्तों? तो मरसेई में यंग इटली और बर्न में यंग यूरोप की स्थापना जोसेफ मेसिनी के द्वारा की गई थी। और ये कौन था? यह एक क्रांतिकारी विचारक व्यक्ति था और वह इटली के युवकों में राष्ट्रहित के लिए बलिदान की भावना का विकास करना चाहता था। क्लियर? चलिए, हाँ, जोसेफ मेसनी से संबंधित दोस्तों प्रश्न पूछे जा सकते हैं, बड़े क्वेश्चन भी चार नंबर में भी, यानी जोसेफ मेसनी का इटली के एकीकरण में योगदान पूछा जा सकता है। नेपोलियन की नागरिक संहिता, जैसे मैंने आप सभी बता दिया था कि नेपोलियन की जो नागरिक संहिता वो अट्ठारह सौ चार में शुरू की गई और नेपोलियन की नागरिक संहिता में कौन कौन से परिवर्तन किए गए, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। क्लियर? राष्ट्रवाद की पहली स्पष्ट अभिव्यक्ति फ्रांसीसी क्रांति को माना जाता है और फ्रांसीसी क्रांति का भी दोस्तों सेवनटीन एटी नाइन, यानी यहीं से ही राष्ट्रवाद की जो क्रांति जागी थी और स्वतंत्रता ना, स्वतंत्रता प्रभुत्व बंधुत्व की जो भावना थी, समानता प्रभुत्व की, यहीं से आई थी। ठीक है, अब इस चैप्टर में दोस्तों कावूर, मेसनी, गैरीबाल्डी और एमेनुअल द्वितीय, ये वो चार जो कह सकते हैं कैरेक्टर हैं। इस चार कैरेक्टर में से दोस्तों एक कैरेक्टर आपको हंड्रेड परसेंट प्रश्न में जो है आपको देखने को मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट, इटली का एकीकरण कब हुआ दोस्तों? तो इटली का एकीकरण 1870 ईस्वी में हुआ था और इटली के एकीकरण के बाद जो है रोम जो है इटली का एकीकरण की राजधानी बन गया। कुछ प्रतीक चिन्ह से यहाँ से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जैसे टूटी हुई बेड़ियाँ किसकी प्रतीक है? तो दोस्तों टूटी हुई बेड़ियाँ जो है आज़ादी का प्रतीक है। तलवार किसका प्रतीक है? मुकाबले की तैयारी का। उगते सूर्य की किरणें जो है एक नए युग का सूत्रपात का प्रतीक हैं। और इसी तरह से दोस्तों तलवार पर लिपटे जैतून की डाली जो है शांति का प्रतीक है चाहे। और कल्पना दस और यूटोपिया, तो कल्पना दस और यूटोपिया से दोस्तों क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, ये सारे टॉपिक आपको देखने हैं। और अब यहाँ से चित्र, यानी इस चैप्टर से दोस्तों ध्यान रखना, चित्र से संबंधित भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो चित्र और इस चैप्टर में चित्र के अलावा मैप भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। दोस्तों यदि आप लोग चाहेंगे कि मैं आप सभी के लिए हिस्ट्री का जो ये पोर्शन दोनों चैप्टर पार्ट वन पार्ट टू उसका लाइव सेशन लेकर आऊँ, तो दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि दोस्तों हर चैप्टर को तैयार करने में बहुत मेहनत लगती है। और सच बताओ दोस्तों मैं इन सभी में बहुत मेहनत कर रहा हूँ ताकि आप अच्छे नंबर से पास हो सके। आप देख सकते हैं दोस्तों, क्योंकि मैं खुद एक विद्यार्थी हूँ, अपने समय से निकाल कर आप सभी के लिए समय भी निकालता हूँ पढ़ाने के बाद भी। ठीक है, तो इस इस मेरी मेहनत के लिए इस यूट्यूब इस वीडियो को शेयर करते हो और लाइक ज़रूर करना दोस्तों, लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और आप लोगों के सहयोग की बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता है।
इटली के एकीकरण में गैरीबाल्डी का क्या योगदान, यहाँ से क्वेश्चन पूछने की संभावना है। जर्मनी के एकीकरण बिस्मार्क की भूमिका, और यहाँ से दोस्तों ये प्रश्न पूछे जा सकते हैं वो है फ्रैंकफर्ट संसद। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपको याद रखना है। फ्रांस में किस शासन के दौरान सभी वयस्क पुरुषों को मताधिकार प्राप्त था? तो फ्रांस में नेपोलियन के दौरान जो है, नेपोलियन के शासन के दौरान सभी वयस्क पुरुषों को, ठीक है, मताधिकार की प्राप्ति या प्रदान किया गया था। प्रथम विश्व युद्ध के बाद राष्ट्रवाद को किस प्रकार बल मिला, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है। और जैसे आप सभी को पता है कि प्रथम विश्व युद्ध उन्नीस सौ चौदह उन्नीस सौ अठारह में हुए थे। तो जो चैप्टर वन है दोस्तों यूरोप में राष्ट्रवाद, और यूरोप में राष्ट्रवाद से क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही पूछे जा सकते हैं। मैप और यहाँ से गद्यांश से भी है, यानी कहते हैं मैप से संबंधित क्वेश्चन भी और चित्र से संबंधित भी प्रश्न पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। चलिए इधर प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था दोस्तों? तो प्रथम विश्व युद्ध हुआ था उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह में, ठीक है। और इस युद्ध में अंग्रेजों ने भारतीय सैनिकों तथा साधनों का प्रयोग अपने स्वार्थ के लिए किया। तो जो प्रथम विश्व युद्ध है, अगर हम भारत के राष्ट्रवाद, जैसा मैं अभी अपने यूरोप के राष्ट्रवाद की बात की दोस्तों, यूरोप में राष्ट्रवाद से भी के हम बात कर रहे थे, तो यूरोप के राष्ट्रवाद के बाद जो नेक्स्ट चैप्टर है वो है भारत में राष्ट्रवाद। अगर दोस्तों हम भारत के राष्ट्रवाद की बात करें तो भारत में राष्ट्रवाद की जो अभिव्यक्ति है वो सही तरीके से कब शुरुआत मानी जाती है, वो मानी जाती है प्रथम वर्ल्ड वार के बाद। और इस युद्ध में अंग्रेजों ने भारतीय सैनिकों तथा साधनों का प्रयोग अपने स्वार्थ के लिए किया था। तो अब इस युद्ध के दौरान अंग्रेजों ने भारतीयों से मदद मांगी थी और उन्होंने कहा था कि अगर हम युद्ध में जीत जाएंगे तो आपको हम स्वतंत्र कर देंगे, स्वतंत्र संबंधी सारी बातें आपको स्थापित कर दिए, बट ऐसा नहीं हुआ और इसी वजह से भारत में राष्ट्रवाद की भावना की जो गति थी और वो तेज हो गई, ठीक है। अब यहाँ देखते हैं दोस्तों, प्रथम विश्व युद्ध उन्नीस सौ चौदह उन्नीस सौ अठारह में समाप्त हो जाता है और इसी के दौरान दोस्तों 18 मार्च 1919 में ब्रिटिश सरकार द्वारा एक एक्ट पारित कर दिया गया और उस एक्ट को हम किस नाम से जानते हैं, रॉलट एक्ट। रॉलट एक्ट दोस्तों एक प्रकार का एक ऐसा काला कानून था और जिस कानून के द्वारा जो ब्रिटिश सरकार किसी भारतीय को बिना किसी सजा के, बिना किसी जुर्म के गिरफ्तार कर सकती थी और उसे दो साल से पहले उसे नहीं छोड़ती थी। तो इस का इसे इस कानून को दोस्तों काला कानून भी कहा गया और उसका लगातार विरोध भी किया गया। और इसी कानून का विरोध करने के लिए दोस्तों ब्रिटिश सरकार के जो रॉलट एक्ट कानून था उसको विरोध करने के लिए महात्मा गांधी जी द्वारा है ना रॉलट सत्याग्रह की शुरुआत की गई। यानी अब से प्रश्न पूछ सकता है कि भाई रॉलट एक्ट के कानून के, के, के विरोध करने के लिए महात्मा महात्मा गांधी जी द्वारा किस सत्याग्रह की शुरुआत की गई? तो महात्मा गांधी जी द्वारा शुरुआत की गई, उसका नाम क्या था, रॉलट सत्याग्रह, ठीक है। अब इसी पूरे भारत में रॉलट एक्ट के कानून के खिलाफ प्रदर्शन शुरू हो गए शांतिपूर्ण तरीके से। और इसी आधार पर दोस्तों पंजाब के जो है ना अमृतसर में भी इसी कानून को लेकर विरोध चल रहा था, क्योंकि इसी कानून के इसी कानून की वजह से पंजाब के जो दो प्रमुख आप कह सकते हैं क्रांतिकारी थे, उनमें थे डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू। याद रखना तो नाम को आपको याद रखना है, डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल मलिक, ये दोनों बहुत ही लोकप्रिय नेता थे पंजाब के और इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था इसी कानून की बदौलत। और पूरे पंजाब में इन्हीं दोनों के गिरफ्तारी के विरोध पूरे जोर शोर से किया जा रहा था शांतिपूर्ण तरीके से। और संयोगवश दोस्तों उसी दिन तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को उसी दिन अमृतसर के बात करें तो पूरे भारत में वैसाखी का दिन था और लोग वैसाखी के त्यौहार मनाने के लिए अमृतसर के जलियांवाले मैदान में इकट्ठा हुए थे। और इस बात से लोग बिल्कुल भी नहीं जान रहे थे कि भाई पूरे अमृतसर में, पंजाब में मार्शल लॉ लागू किया गया है। मार्शल लॉ लागू कह सकते हैं दोस्तों एक प्रकार से अब जैसे अभी हम कहते धारा सौ चौवालीस लग जाती है कि चार लोग इकट्ठा नहीं हो सकते किसी जगह पर, तो ये पूरे भारत में लागू था, पंजाब में लागू था, लेकिन वहाँ के लोगों को इस बारे में बिल्कुल भी पता नहीं था। लोग शांतिपूर्ण तरीके से आंदोलन करने के लिए जलियांवाला बाग में इकट्ठा होते हैं और वहाँ पर जनरल डायर ने बिना किसी को अनुमति दिए ही, बिना किसी को वार्निंग दिए हुए अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिसमें सैकड़ों लोगों की जान चली जाती है। और ये इस विभत्स घटना का दोस्तों आप कह सकते हैं जितनी भी आलोचना की जाए उतनी भी कम है। तो इसी के आधार पर रोलट एक्ट के सत्याग्रह का विरोध करने आधार पर जनरल डायर ने तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को जलियांवाला बाग में निहत्थे प्रदर्शनकारियों पर गोलियां चलाई, जिसमें सैकड़ों लोगों की मौत हो जाती है। और इसे ही हम कहते हैं जलियांवाला बाग हत्याकांड। और इसी जलियांवाला बाग हत्याकांड के दोस्तों विरोध स्वरूप रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने अपने नाइट की उपाधि त्याग दी थी। जहां रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपने नाइट की उपाधि त्याग दी थी। रविन्द्रनाथ टैगोर जो है गीतांजलि रचयिता हैं और गीतांजलि जो साहित्य है और इसे इन्हें ही इसी की पुस्तक के द्वारा साहित्य का नोबेल पुरस्कार भी दिया गया। ठीक है, ये था रौलट सत्याग्रह से संबंधित केस दोस्तों। इसके बाद दोस्तों हम देखेंगे कि 1920 में खिलाफत आंदोलन होता है। अब खिलाफत आंदोलन किसने शुरू किया? तो खिलाफत आंदोलन दोस्तों अली बंधु, जिन्हें में शौकत अली और मोहम्मद अली थे, इन्होंने मोहम्मद अली और शौकत अली ने खिलाफत आंदोलन की शुरुआत करी। और खिलाफत आंदोलन क्यों शुरू किया गया दोस्तों? ये तुर्की में ऑटोमन सम्राट का एक पद होता था जिसको हम खलीफा कहते हैं, और वो पद पूरे विश्व के मुसलमानों का अधिकार होता था, है ना, सबसे बड़ा नेता कहलाता था। उसी पद को अंग्रेजों द्वारा समाप्त कर दिया गया था। और सेकंड फर्स्ट वर्ल्ड वार में अंग्रेजों ने मुसलमानों से ये वादा किया था अगर वो युद्ध युद्ध में उनकी सहायता करेंगे तो वो खलीफा के पद को दोबारा से वापस कर देंगे, बट युद्ध के बाद ऐसा नहीं किया गया। और इसी वजह से ही मौलाना मोहम्मद अली और शौकत अली द्वारा खिलाफत आंदोलन की शुरुआत की गई 1920 में। और इसी खिलाफत आंदोलन के साथ मिलकर महात्मा गांधी ने 1921 में असहयोग आंदोलन की स्थापना भी कर दी, असहयोग की शुरुआत भी कर दिया। ठीक है, देखो मैं आपको एक बार बता दें चलो दोस्तों, अगर इस चैप्टर से संबंधित आपको कोई भी डाउट, अगर आप मुझे से लाइव सेशन चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। तो मैं आपको गारंटी से कह रहा हूँ, अगर मैंने आपको एक बार इसको पढ़ा दिया तो आप ज़िंदगी में कभी भी ये चैप्टर नहीं भूलेंगे। और इस चैप्टर से संबंधित, इस दोनों चैप्टर से संबंधित आपके कोई भी क्वेश्चन जो है पेपर में नहीं छूटेगा दोस्तों, ये मैं गारंटी देता हूँ। ठीक है, अब बात कर लेते हैं एक और कैरेक्टर दोस्तों है अल्लूरी सीताराम राजू। तो अल्लूरी सीताराम राजू जो आंध्र प्रदेश के गुंडेम पहाड़ियों में फैले गुरिल्ला आंदोलन के नायक थे। तो अल्लूरी राम सीताराम राजू से प्रश्न पूछा गया, दोबारा पूछा जा सकता है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों 1922 में महात्मा गांधी द्वारा जो असहयोग आंदोलन वापस लेने का फैसला लिया गया। 1921 में महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत करी और पूरे भारत में अब, अब यहाँ से प्रश्न क्या बनता है दोस्तों, असहयोग आंदोलन क्या था, इसके क्या कारण थे और असहयोग आंदोलन के कौन कौन से कार्यक्रम निर्धारित किए गए थे। अगर ये सारे क्वेश्चन दोस्तों मैं आप सभी को प्रदान कर दूंगा, इस अभी उसको बस समझने की आप कोशिश कीजिए। तो 1922 में महात्मा गांधी ने जो असहयोग आंदोलन चलाया था वो सॉरी 1921 में महात्मा गांधी ने जो असहयोग आंदोलन की शुरुआत की थी वो 1922 में जाते जाते समाप्त कर दी। महात्मा गांधी को असहयोग आंदोलन को वापस लेना पड़ा मजबूरी बस, क्योंकि महात्मा गांधी को लगा कि जो आंदोलनकारी वो उग्र हो रहे हैं और इसका खामियाजा आंदोलन भुगतना पड़ा। क्योंकि 1922 में उत्तर प्रदेश का एक जिला दोस्तों गोरखपुर, गोरखपुर में एक स्थान है चौरा चौरी, वहाँ पर गुस्साई आंदोलनकारी ने पूरे पुलिस थाने को आग के हवाले कर दिया। इसमें 11 से 12 17 के आसपास जो पुलिसकर्मियों की मौत हो जाती है और इसी जो विरोध प्रदर्शन था इसी के परिणाम स्वरूप महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को वापस लेने का फैसला लिया। बट महात्मा गांधी के इस फैसले को दो लोगों ने विरोध किया, एक में है पंडित मोतीलाल नेहरू जी और दूसरे हैं सुभाष चंद्र बोस जी द्वारा इसका विरोध किया गया। उन्होंने कहा कि भाई जम्मू कश्मीर में हो रही घटना का खामियाजा कन्याकुमारी में रहने वाले लोगों को भुगतना पड़े। ये सारी चीज़ें हैं, आरोप पर पत्र आप रखते हैं और ये सारी चीज़ें उसमें आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। और एक बार मैं अगर एक बार सच में समझा दूंगा तो ज़िंदगी में भी आप कभी नहीं भूलेंगे। ठीक है, ये घटना घटित हुई थी उन्नीस सौ बाईस में असहयोग आंदोलन वापस हो, ले लिया जाता है और इसी के विरोध स्वरूप दोस्तों उन्नीस सौ तेईस में मोतीलाल नेहरू और सी आर दास ने कांग्रेस से अलग होकर एक नई पार्टी की स्थापना कर दी, जिसे हम स्वराज पार्टी के नाम से जानते हैं। तो स्वराज पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ तेईस में किसने की? मोतीलाल नेहरू और सी आर दास द्वारा इसकी स्थापना की गई। और इस जब ये पार्टी चुनाव लड़ी तो बहुत ही अधिक जगहों पर ये स्वतंत्र रूप से जीत भी हासिल कर पाई। ठीक है, ये क्लियर होगा दोस्तों। अब एक जो महत्वपूर्ण टॉपिक वो है 1927 में साइमन कमीशन। तो दोस्तों 1927 में इंग्लैंड की सरकार ने कमीशन की नियुक्ति की, जिसे हम साइमन कमीशन के नाम से जानते हैं। अब इसे साइमन कमीशन क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसके अध्यक्ष sir Simon John, sir John Simon थे। और ये जो साइमन कमीशन दोस्तों 1928 में भारत में पहुँच, उन्नीस सौ सत्ताईस में इसकी नियुक्ति की गई और कमीशन 1928 में भारत में पहुंचता है। उद्देश्य क्या था इसका? उद्देश्य 1919 के सुधारों के परिणामों की जांच करना था। बट इस कमीशन पूरी तरह से भारतीयों द्वारा विरोध किया गया। विरोध क्यों किया गया? क्योंकि इस कमीशन में कोई भी सदस्य जो भारतीय शामिल नहीं था। जी हाँ दोस्तों, इस कमीशन में एक भी सदस्य दोस्तों भारतीय शामिल नहीं था।
अब इसका उद्देश्य हमने पहले आपको बताया था कि भाई 1919 के सुधारों के परिणाम उजागर करना था। अब इस कमीशन में कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था, इसी कारण भारत में इसका जगह जगह पर विरोध किया गया। ये कमीशन जहाँ भी गया दोस्तों, वहीं इसका स्वागत काली झंडियों के साथ किया गया। जगह जगह पर साइमन कमीशन वापस जाओ, साइमन गो बैक के नारे लगाए गए और जनता की शांत प्रदर्शन को सरकार ने बड़ी कठोरता से दबाया। और लाहौर में इसी कमीशन का विरोध करते समय लाला लाजपत राय पर लाठियाँ बरसाई गईं और जिससे वे शहीद हो गए। और देश के सभी राजनीतिक दलों ने इस सरकार की इस नीति को कड़ी आलोचना की थी। तो ये है दोस्तों 1927 में जो साइमन कमीशन आया था, उसका विरोध स्वरूप ये प्रदर्शन किए गए थे और इसमें लाला लाजपत राय जो है शहीद हो गए लाठियों की चार्ज की वजह से जो उन पर की गई थी, ठीक है। अब दोस्तों इसी 1928 के बाद दोस्तों जो है उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस का एक वार्षिक अधिवेशन होता है लाहौर में और जिसकी अध्यक्षता करते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू। और उन्नीस सौ उन्नीस के कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में भारत में जो है पूर्ण स्वतंत्रता की मांग रखी गई, यानी पूर्ण स्वराज की मांग रखी गई उन्नीस सौ उनतीस के कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में, जिसकी अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों दांडी मार्च की। उसी के बाद दांडी मार्च आ जाता है। दांडी मार्च कब होता है दोस्तों? 12 मार्च 1930 महात्मा गांधी द्वारा जो है, क्योंकि अब दांडी मार्च क्यों किया गया? दांडी मार्च इसलिए किया गया क्योंकि दोस्तों ब्रिटिश सरकार ने नमक पर कर लगा दिया। अब आप सभी को पता है कि नमक जो है जन जन का है, चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, सभी इसका इस्तेमाल करते हैं। ऐसे महात्मा गांधी को सबसे अच्छा मौका था कि इस आंदोलन को जन जन तक पहुंचाया जाए और महात्मा गांधी ने इसी इस नमक आंदोलन के विरोध, नमक कानून के विरोध स्वरूप, ठीक है, साबरमती आश्रम से दांडी तक जो है यात्रा की। और यात्रा कब शुरू की? 12 मार्च 1930 को। और इस यात्रा को महात्मा गांधी द्वारा अपने 78 अनुयायियों के साथ शुरुआत की गई। और महात्मा गांधी 6 अप्रैल 1930 को दांडी पहुंचे और वहां पर के, समुद्र के पानी केतली में गर्म कर इस नमक कानून को तोड़ा। बाद में महात्मा गांधी को गिरफ्तार कर लिया गया और अन्य सत्याग्रहियों को भी गिरफ्तार कर लिया गया, राइट। उसके बाद देखते हो क्या होता है दोस्तों, उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में वायसराय इरविन जो है महात्मा गांधी के साथ समझौता होता है और इसे गांधी इरविन समझौते के नाम से जाना जाता है। 5 मार्च उन्नीस सौ इकतीस को समझौता होता है और इसी समझौते के बाद दोस्तों महात्मा गांधी अपने चौदह सूत्रीय मांग रखते हैं, उस सारी मांगे के बारे में हम आपको बताएंगे। और इस, इस समझौते के बाद महात्मा गांधी जी दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने लंदन गए दिसंबर 1931 में। तो प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ, दूसरा गोलमेज सम्मेलन कब हुआ, तीसरा गोलमेज सम्मेलन कब हुआ, उस एक नेता का नाम बताओ जिसने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया है, वह भीमराव अंबेडकर, ठीक है। महात्मा गांधी द्वारा कांग्रेस के जो प्रतिनिधित्व करते हुए महात्मा गांधी ने केवल दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, वो भी वो खाली हाथ आए थे। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आपको सारी बताऊंगा दोस्तों, बट अगर आपको सच में ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे ज़रूर लाइक कर दें। और अगर आपको पूरे डिटेल में दोस्तों ये वीडियो चाहिए जिसमें आपके एक भी नंबर ना कटे तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बोलिएगा और मैं आप सभी ज़रूर लाइव सेशन इस वीडियो को, इस चैप्टर का, दोनों चैप्टर को लूँगा दोस्तों, ठीक है।
अब बात करते हैं दोस्तों 1920 का कांग्रेस का नागपुर अधिवेशन। तो प्रश्न पूछता भी असहयोग आंदोलन की मंजूरी किस अधिवेशन में मिली थी? तो असहयोग आंदोलन को जो मंजूरी मिली थी 1920 में कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में इसको सहयोग की मंजूरी मिली थी। थोड़ा सा महात्मा गांधी के बारे में हम भूल गए तो उसके बाद चर्चा कर लेते हैं। तो दोस्तों महात्मा गांधी जी भारत में आते हैं उन्नीस सौ पंद्रह में दस जनवरी को दक्षिण अफ्रीका से लौटे थे और इसी दस जनवरी को प्रत्येक वर्ष जो है प्रवासी दिवस के रूप में मनाया जाता है। 1916 में अहमदाबाद, अब 1916 में जब 1915 महात्मा गांधी जी भारत आते हैं तो 1916 में वो उन्होंने अहमदाबाद के पास साबरमती आश्रम की स्थापना करी और 1916 में ही उन्होंने बी एच यू यानी बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में एक संगोष्ठी में भाग लिया, एक भाषण दिया और उस भाषण में उन्होंने कहा था कि यहाँ पर जो भीड़ बैठी हुई है वो पूरे भारत का प्रतिनिधित्व नहीं करती है, पूरा भारत जो है यहाँ पर बैठा हुआ नहीं है। महात्मा गांधी जी भारत में आंदोलन करने की कोशिश करते हैं उन्होंने, और बट उनके जो राजनीतिक गुरु होते हैं गोपाल कृष्ण गोखले, उन्होंने मना कर देते हैं और उनके मना कहने पर महात्मा गांधी दो साल तक भारत का भ्रमण करते हैं और इसी बीच 1916 में महात्मा गांधी चंपारण में सत्याग्रह के लिए चला जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर ब्रिटिश सरकार द्वारा किसानों को ज़बरदस्ती तीन कटिया पद्धति के आधार पर नील की खेती करने के लिए विवश किया गया और ये भारत में महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह था, जिसे हम चंपारण सत्याग्रह के नाम से जानते हैं। तीन कटिया पद्धति नील की खेती के विरुद्ध। दूसरा सत्याग्रह था दोस्त महात्मा गांधी के भारत में आने के बाद वो था खेड़ा सत्याग्रह 1917। फसल अकाल पड़ने की वजह से, बारिश ना होने की वजह से पूरी फसल चौपट हो गई दोस्तों। और इसी फसल चौपट के बाद भी ब्रिटिश सरकार ने किसानों पर लगान वसूली का दबाव बनाए रखा था और इसी का विरोध करने के लिए महात्मा गांधी खेड़ा जाते हैं और खेड़ा में भी महात्मा गांधी का जो सत्याग्रह सफल होता है और इसी खेड़ा सत्याग्रह में महात्मा गांधी जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल से उनकी मुलाकात होती है और यहीं से सरदार वल्लभ भाई पटेल महात्मा गांधी के साथ होकर मतलब साथ हो लिए होते हैं। महात्मा गांधी के भारत में जो तीसरा तीसरा जो है दोस्तों वो है अहमदाबाद सम्मेलन। अहमदाबाद सत्याग्रह 1918 में मजदूरों और मिल मालिकों के बीच ये आंदोलन किया गया, जिसमें पैंतीस प्रतिशत मजदूरी बढ़ाने पर, बढ़ाने के लिए ब्रिटिश सरकार को कहा गया। इस इस आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी ने कहा कि आपको शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन करना है। इस इस प्रदर्शन को भी ब्रिटिश सरकार ने स्वीकार कर लिया और मजदूरों की मांगों को मान लिया गया। तो इस तरह से दोस्तों ये महात्मा गांधी का भारत में आगमन। इस चैप्टर से बहुत सारे क्वेश्चन अगर हम बात करें दोस्तों महात्मा गांधी की पुस्तक, दलित पैंथर्स, पूना पैक्ट, ठीक है, और भी महात्मा गांधी के बारे में लोग क्या सोचते थे कि महात्मा गांधी जी अन्य लोगों की तरह दिखने के लिए क्या क्या करते थे, यानी इस चैप्टर से और भी प्रश्न दोस्तों जो इम्पोर्टेंट है। यदि दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी और सही मानों में आपसे इसे कुछ सीखने को मिला और आपको पसंद आई तो उसे लाइक बिल्कुल भी करना ना भूलिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें ताकि ये वीडियो अन्य बच्चों तक पहुंच सके दोस्तों, क्योंकि हमारी पहुंच अभी इतने बच्चों तक नहीं है। आप ही लोग जो हैं हमें सपोर्ट कीजिएगा ताकि ये वीडियो अन्य बच्चों तक पहुंच सके। हमारे चैनल thepoliticalmaster को दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए दोस्तों, और हमें बिल्कुल सपोर्ट कीजिए। हम आपके लिए तत्पर रहेंगे, हर वो चीज़ जो आपको चाहिए दोस्तों हम पूरी संभव कोशिश करेंगे कि इस इस चैनल के माध्यम से हम आपकी मदद कर सकें एग्ज़ाम को लेकर। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। जय हिंद।